Hi guys, I am Suthi from e-vidyarthi और इस session में हम करेंगे Class 11 Chapter Subsidiary Books का Illustration No. 3 यह page No. 11.8 पे Off the book दिया ग्रेवार तो हम sales book कर रहे थे तो उसी से related एक illustration है इस illustration की help से हम sales book को practically कैसे बनाते हैं in numerical उसमें वो सीखेंगे Following transactions are of Messrs. Kishore & Sons for the month of April 2017 prepare their sales book तो Kishore & Sons Messrs. Kishore & Sons के हमें transactions दे हुए है और उन transactions के help से हमें sales book बनानी है date आजाएगी सबसे पहले तो 2017 यह आगे यह अब हमारे पास April 3 को transaction है sold to Messrs. Gupta & Verma on credit 30 shirts at the rate Rs. 150 each 20 trousers at the rate Rs. 300 each less trade discount at the rate 10% तो क्या हुआ है 30 shirts हमने purchase करी है 20 trousers purchase करी है और trade discount तो हमने देखा था कि sales book जो होती है वो exactly वैसे ही बनती है जैसे purchase book होती है तो हम purchase book में क्या करते हैं सबसे पहले हम अपने trader का नाम लिखते हैं यानि जिस forms हमने purchase किया है उसका नाम लिखते हैं तो यहां पर हमारे पास आजाएगा एप्रिल प्री मैसर्स गुप्ता आण वर्मा तो हमारे पास आजाता है quantity into price per article यानि क्या क्या चीज हमने कितनी quantity में खरीदी और उनका per article price क्या है तो हमने खरीदे है 30 shirts at the rate rupees 150 each और उने खरीदे है 20 trousers at the rate rupees 300 each यह होगे 30 shirts और 20,000 अब इसका amount details की column में आ जाएगा हमारे पास 4500 30 into 150 हो जाएगा 4500 and 20 into 300 हो जाएगा 6000 यह आगे है हमारे पास items की list अब हमें क्या करना है जितने भी related expenses and trade discount है उसे less करना है तो trade discount है at the rate of 10% पहले इसका total करके लिख लेते हैं 10,500 रुपीज अब इसमें से हम less कर देंगे 1050 रुपीज और और कोई expense नहीं है तो trade discount less करने के बाद हमारे पास outer column में figure आ जाएगी 9,450 रुपीज यह आगे हमारे पास outer column में इस transaction की net figure अब देखते हैं next transaction April 10 को हुआ है sold old furniture to message Segaland company on credit Rs. 800 तो वैसे तो यह credit sales है इसे हमारी sales book में आर अच्छी है बट यह नहीं आएगी क्योंकि sale goods की नहीं हुई है sale एक old furniture की हुई है बट हम sales book में सिर्व वही transaction record करते है जो credit sales of goods से related होता है furniture हमारी goods नहीं है goods वो items होते हैं जिसमें business ordinary course में deal करता है तो furniture goods नहीं है इसलिए उसकी जो भी entry है वो चाहिए journal प्रॉपर में नाकि sales book में यानि April 10 का transaction sales book में नहीं आएगा नेक्स देखते है एप्रिल 20 तो हमने मैसेज जान अन संस को फिफ्टी शोर्ट सेल करी है उस रिकॉर्ट करते हैं यह हो गया हमारे पास complete एप्रिल 20 सबसे पहले उस फॉर्म का नाम आ जाएगा जिसको हमने sell करा है तो messers jan and sons messers jan and sons इसको हमने sell करें है 50 टी शिर्ट आड़ रेट रूपीज वन फिफ्टी एज और कोई expense या trade discount इससे related नहीं है तो उसकी जब figure होगी वो directly outer column में चली जाएगे 50 into 150 हमारे पास हो जाएगा 7500 रूपीज यह आगे figure outer column में अब आगी का transaction देखते है April 23 तो अगें credit sales का case है आजाएगा हमारे पास sales book में एप्रिल 23 सबसे पहले हम company का नाम लिखेंगे जिसे हमने sell करा है मैसेस माथोरें जेन में अमारे पास आचाएगा 100 shirts आड़रेट रूपीज 1.75 एच यह होगया पहला आइटम दूसरा आइटम थे ओवर कोट्स तो 10 ओवर कोट्स आड़रेट रूपीज 500 एच 10 ओवर कोट्स आड़रेट रूपीज 500 एच अब इसके आइटम की टीटेल्स हुआ है वो डीटेल के कॉलम में लिख लेते हैं 100 इंटू 175 हो जाएगा 175 डाबल सी 17,500 रूपीज और नेक्स आइटम में 10 इंटू 500 हमारे पास हो जाएगा 5000 रूपीज फिर ट्रेट डिसकाउंट है 10% का तो वो लेस कर देंगे उससे पहले इसका टोटल करते हैं रूपीज रूपीज इसमेंसे हम लेस कर देंगे ट्रेट डिसकाउंट ट्रेट डिसकाउंट लेस हो जाएगा 10% है यानि 2,250 रूपीज यह हम लेस कर देंगे और हमारे पास आउटर कॉलम में फिगर आ जाएगी 20,250 रूपीज यह आगे हम हमार पास आउटर कॉलम में फिगर और कोई इक्सपेंस नहीं दस लिए ट्रेट डिसकाउंट लेस करके टारक लिए आउटर कॉलम में लेग दिया अब यह लास्ट ट्रांजक्शन था सारे ट्रांजक्शन जो सेस्बुक से रूलेटेट तक हमें इसमें रिकॉर्ड कर लिए अब जो भी इसका टोटल अमांट होगा वो हम सेस्ट अकाउंट में ख्रेडिट कर देंगे तो इसका टोटल करते हैं पोटल आज जाएगा इसका 37,200 और यह अमांट जाएगा सेल्स अकाउंट के ट्रेडिट में सेल्स अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा तो यह बने हमारे पार सेल्स बुक आपने देखा होगा कि बिल्कुर परचेस बुक की तरह थी तो दोनों की प्राक्टिस आप कर सकते हैं और दोनों को सेम तरह से बनाना है बस थोड़े से डिफरेंसेज होते हैं उसमें पॉर्चेस अकाउंट में डेबिट होते था इसमें अबिस्टी सेल्स अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा I hope आपको ये इलास्टरिशन समझ आया and still अगर आपको अभी भी कोई डाउट है you can write us on the comment box and don't forget to subscribe our channel thanks for watching this video and I'll meet you in the next session till then, bye bye झाल